हाल दिल ये देखता तो जा, यारे मन यारे मन आ, है Diyar e Dil सुलगता सा, यारे मन यारे मन आ, यारे मन यारे मन आ।
मुझसे मेरा सुहाग छीनकर, मुझे बेवा बनाकर, मेरी बेटी के सर पर से बाप का साया छीनकर आप यहाँ हमसे मोहब्बत जताने आए।
आगे कुछ बोलने से पहले सोच लीजिएगा कि आप किससे बात कर रही हैं। बड़े बाबा अगर आपके शौहर थे तो आगा जान के बेटे भी थे। आगा जान इस वक्त किस गम से गुजर रहे हैं इसका आपको अंदाजा भी है?
तो खुद आ जाते ना, उस जागीरदार के बच्चे को साथ लाने की क्या जरूरत थी? और वो फारा को ऐसे देख रहा था जैसे ये उसकी जागीर का हिस्सा है।
मोइस, जज्बात को काबू में रखो, ये जज्बाती होने का वक्त नहीं है।
तुम्हें यहाँ आने से मना करेगी इसका अंदाजा तो मुझे पहले भी था, लेकिन कोई और भी बात हुई है क्या?
ताई अम्मी ने सिर्फ यहाँ आने से इनकार नहीं किया, बल्कि हवेली के लोगों से ताल्लुक ना रखने का ऐलान भी किया है और फारा के लिए तलाक का मुतालबा किया है।
आप मुझे बख्तियार खान से पैसे मांगने का मशवरा दे रहे हैं भाईजान? मैं मरना पसंद करूंगी उनसे मदद मांगने से पहले।
तुम्हारी और फारा की कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है। बहरोज की जिंदगी में जिस तरह की जिंदगी तुम गुजार रही थी वो उसकी सैलरी की वजह से थी। मेडिकल कॉलेज में दाखिला दिलवा लोगी उसको?
भाईजान, आप मुझे मुस्तकबिल की इतनी हौलनाक तस्वीर दिखाकर मत डराएं।
मैं तुम्हें डरा नहीं रहा मेरी बहन, सच्चाई दिखा रहा हूं। क्या बख्तियार खान की सारी दौलत जायदाद सिर्फ सुहेब खान और उसकी औलाद के लिए? क्या फारा का इस पर कोई हक नहीं?
कल मेरे ऑफिस का पहला दिन होगा, आप प्लीज मेरे साथ रहिएगा। आप मेरे साथ होंगे ना तो मुझे हर मुश्किल आसान लगेगी।
अस्सलाम वालेकुम अम्मी,
वालेकुम अस्सलाम।
सुबह बखैर।
सुबह सुबह कहाँ की तैयारी है?
ऑफिस जाने की। गुलखान, मैं नाश्ते में Serial लूंगा।
तुम ऑफिस जा रहे हो?
जी अम्मी।
मगर क्यों?
अम्मी वो दो महीने हो गए हैं ना, हमने बिजनेस की खैर खबर नहीं ली। मैंने सोचा मुझे ऑफिस जाना शुरू कर देना चाहिए।
कोई ज़रूरत नहीं है, अपनी स्टडीज पे ध्यान दो, अमेरिका जाने की तैयारी करो, बिजनेस का कुछ ना कुछ हो जाएगा।
अम्मी मैं अमेरिका नहीं जा रहा, मैंने यहीं लोकल यूनिवर्सिटी में बैचलर्स में एडमिशन ले लिया।
इतना बड़ा डिसीजन तुमने मुझसे और आगा जान से पूछे बगैर ले लिए।
अर्जुमंद, इसे समझाओ, ये इसकी इन जिम्मेदारियों के संभालने की उम्र नहीं है, पढ़ाई की उम्र है।
वली अपना फैसला कर चुका है आगा जान, अब तो ना ये मेरी सुनेगा और ना आपकी।
हाँ वली, ये न करो बेटा, न करो ऐसे।
आगा जान प्लीज आप तो मुझे समझने की कोशिश करें। देखें कल तो वैसे भी सारा बिजनेस मैंने ही संभालना है ना, तो क्या फर्क पड़ता है कि मैं आज से ही अपनी जिम्मेदारियां संभालना शुरू कर दूं।
अच्छा किया वली बेटा जो आज आप ऑफिस आ गए। जब कभी स्टडीज से फुर्सत मिला करें ऑफिस आ जाया करें।
तो रानी साहब मैंने बाकायदा ऑफिस आना शुरू कर दिया है, अब मैं यहाँ डेली आया करूँगा।
क्या आगा जान फिर क्यों आ रहे हैं?
बेटा अगर वो यहाँ आना चाह रहे हैं तो रूही उन्हें कैसे रोक सकती है? वो तुम्हारे दादा हैं।
मामा आपने उन्हें साफ साफ मना कर देना था ना, आपने उन्हें यहाँ आने की परमिशन क्यों दी?
फराह जज्बाती तो मत हो, कोई वजह होगी जो मैं उनसे मिलने को तैयार हुई हूँ।
तो ठीक है, फिर आप लोग उनसे मिल लें, मुझे नहीं मिलना। जब वो लोग यहाँ पर आएंगे तो मैं यहाँ से कहीं चली जाऊंगी, कम से कम उनकी शक्लें तो नहीं देखूंगी।
क्या करूं मैं इस लड़की का भाईजान? उसकी अच्छी मुस्तकबिल के लिए मैं बख्तियार खान से मिलने को तैयार हूँ, वरना मैं उनसे क्यों मिलूंगी?
देखो रूही, फारा इस वक्त जज्बाती हुई हुई है, वो आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल समझ जाएगी कि तुम ये सब कुछ सिर्फ उसी के फायदे के लिए कर रही हो।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। तजम्मुल मियाँ कैसे हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह।
खैरियत से हैं?
आइए आगा जान।
खान साहब यहाँ मेरी तरफ आ जाइए, रूही यहाँ मौजूद है। आई।
आओ। कैसी हो रूही बेटा?
ठीक हूँ।
फारा कहाँ है? उसे भी बुला लेते हैं।
फारा घर पे नहीं है।
एक्चुअली वो मेडिकल कॉलेज में एंट्री टेस्ट की प्रिपरेशन कर रही है, कोचिंग सेंटर गई है।
अच्छा अच्छा, माशाल्लाह, अल्लाह कामयाब करे उसे। अब तो उसका रिजल्ट भी आने वाला है, अल्लाह कामयाब करे।
जी।
ये फ़र्क के लिए ही कुछ चीज़ें लाया था। अब बेटा फिर क्या फैसला किया तुम दोनों ने हवेली चलने के बारे में? आज मैं बड़े मान से तुम दोनों को लेने आया। मैं जानता हूँ रूही बेटा तुम मुझसे खफा हो और वली और फारा के निकाह की वजह से बहरोज़ से भी नाराज हो। देखो मेरा वादा है कि जब तक फारा की तालीम मुकम्मल नहीं हो जाती और फारा और तुम दोनों इस रिश्ते के लिए राजी नहीं हो जाते तब तक हम रुखसती की कोई बात नहीं करेंगे। चलो बस ये निकाह और इस रिश्ते को बिल्कुल भुला के तुम लोग मेरे साथ चलो।
दरअसल खान साहब बात दरअसल
I am sorry to interrupt you, लेकिन मेरा ख्याल है आगा जान ताई अम्मी से मुखातिब है। अगर वही जवाब दें तो बेहतर होगा।
मेरा जवाब आज भी वही होगा, मैं हवेली किसी हाल में नहीं जाऊंगी। अगर आपको वाकई फारा की इतनी परवाह है जितना आप जाहिर कर रहे हैं तो ठीक है, फिर अपनी पोती की जिम्मेदारी उठा लें, उसकी तालीम का खर्चा उठाएं, उसको उसका जायज़ और कानूनी हक दें। वैसे भी आप अपने एक बेटे और उसके औलाद को अपने रुपये पैसे से नवाजते रहे हैं। बहरोज़ को तो उसका हक आपसे कभी नहीं मिला, उसके औलाद को तो उसका हक दे दें। और ये मत समझिएगा कि मुझे आपकी दौलत में कोई दिलचस्पी है। मैं आपसे माली मदद लेने से पहले मर जाना ज़्यादा पसंद करूंगी। लेकिन फारा आपकी पोती है, आपका खून आपके बेटे की औलाद है, उसका तो हक बनता है कि आप उसकी तालीम और दूसरे अखराजात की जिम्मेदारी उठाएं।
बेटा मैं बिल्कुल अपनी तमाम तर जिम्मेदारियां उठाना चाहता हूँ, इसीलिए तो तुम लोगों को लेने के लिए आया हूँ। तुम लोग मेरे साथ चलो। फारा को हम पेशावर के किसी बहुत अच्छे मेडिकल कॉलेज में दाखिल करा देंगे। तुम वैसे चलो तो सही।
नामुमकिन, इस बात का सवाल ही पैदा नहीं होता। मैं अपने शौहर का घर छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। अगर आप अपने पोते की जिम्मेदारी उठा लेंगे तो ठीक है, वरना आप यहाँ से जा सकते हैं। मैं किसी ना किसी तरह अपने बलबूते पर फारा को मेडिकल की तालीम दिलवा ही दूंगी।
ठीक है बेटा, मुझे तुम्हारी सारी शर्तें मंजूर हैं। मैं तुम लोगों के सब अखराजात उठाना चाहता हूँ। तुम जैसे कहो, जिस तरह से कहो, तुम्हारे और फारा के सारे खर्चे मैं उठाऊंगा। तुम्हारे घरेलू खर्चे, फारा की तालीम, अब ये सब मेरी जिम्मेदारी है।
मैं नहीं, सिर्फ फारा आपकी जिम्मेदारी है। मेरे शौहर ने मेरे लिए जो छोड़ा है मैं उस पर गुजारा कर लूंगी। बराए मेहरबानी आप सिर्फ फारा को उसका खर्चा दें।
दिल के जो भी फैसले होंगे प्यार में पल जीत के होंगे, ये मोहब्बत जाविदा होगी। सारे लम्हे एक से होंगे, खाना दिल कर दे रोशन आ, खाना दिल कर दे रोशन आ, यारे मन यारे मन आ।
हेलो,
हेलो, कैसी है दादा की जान, दादा की शहजादी?
अस्सलाम वालेकुम आगा जान।
वालेकुम अस्सलाम। कैसी हो बेटा? बेटा ठीक तो हो ना?
जी।
मेरी बहू, तुम्हारी माँ कैसी है बेटा? मैं तुम दोनों को बहुत याद कर रहा था।
मामा भी ठीक है।
और बेटा तुम्हारे एडमिशन्स कब से हैं?
नेक्स्ट वीक से।
अच्छा ठीक है, मैं खुद आऊंगा तुम्हारे एडमिशन के लिए, तुम बिल्कुल फिक्र ना करना। और बेटा कल मैं वली को लाहौर भेज रहा हूँ, वो तुम्हारे साथ अपना जॉइंट अकाउंट खुलवा लेगा।
जॉइंट तो बस नाम का ही है, बाकी चेकबुक, ए टी एम वगैरह सब कुछ तुम खुद ऑपरेट करोगी और तुम्हारे पास ही रहेगा।
लेकिन आगा जान मुझे पैसे नहीं चाहिए।
लो, कैसे नहीं चाहिए बेटा, ये तुम्हारा हक है और तुम्हारा हक तुम्हें मिलना चाहिए। तुम मुझसे जिद करके, फरमाइश करके जो चाहो तुम बना सकते हो।
इरम तो बहुत खुश हुई वो सारी चीजें देख के, कहने लगी फूफो का दिल कितना बड़ा है, मुझे सब कुछ दे दिया।
हाँ भाभी, फारा ने अपने दादा मोहतरम से वो तोहफे लेने से मना कर दिया। अब मैं ऐसी लड़कियों वाली चीजों के साथ क्या करती।
मामा, आगा जान का फोन आया था, वो किसी खर्च वर्च और बैंक अकाउंट खुलवाने की बात कर रहे थे।
अच्छा?
अच्छा, मतलब वो हमें पैसे देंगे और हम ले लेंगे?
हाँ, हम ले लेंगे।
इसका मतलब है कि मेरा शक बिल्कुल ठीक था। आपको ये बात पहले से पता थी मामा, और आगा जान उनकी टोन से तो लग रहा था जैसे ये बात ऑलरेडी डिसाइडेड है जो मुझे आज बताई जा रही है। वो जब ये लास्ट संडे आए थे, आपने तब उनसे बात की थी।
हाँ, यही बात हुई थी।
वो हमें खर्चा देंगे मामा और हम ले लेंगे। आपने ये बात कैसे मान ली?
सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे लिए। मैं ये सब कुछ तुम्हारी खातिर कर रही हूँ। ये जो मेडिकल कॉलेज की तैयारी तुम पकड़ रही हो, क्या आसमान से पैसे आएंगे इतनी महंगी तालीम के लिए?
तो ठीक है, मैं मेडिकल कॉलेज में एडमिशन नहीं लूंगी, नहीं बनना मुझे डॉक्टर, लेकिन आप उन्हें अभी फोन करके मना करें कि हमें उनका एक पैसा नहीं चाहिए। आपने इतनी बड़ी बात, इतना बड़ा डिसीजन मुझसे पूछे बगैर कैसे ले लिया?
तुम क्या मेरी माँ लगती हो कि मैं तुमसे पूछ के कोई फैसला करूंगी? मैं जो कुछ कर रही हूँ तुम्हारी बेहतरी के लिए कर रही हूँ, तुम्हारे अच्छे फ्यूचर के लिए कर रही हूँ। तुम्हारे खातिर मैं तुम्हारे दादा और उनके पोते को अपने सामने बर्दाश्त कर रही हूँ, उनसे बात भी कर रही हूँ, और उल्टा तुम मुझे कसूरवार ठहरा रही हो।
नहीं मामा, आपने गलत किया, बिल्कुल गलत किया। जिन लोगों से हम ताल्लुक तोड़ने की बात करें, क्या हम उनसे पैसे लेंगे? आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट को क्या हो गया? क्या आप में जरा सी भी गैरत नहीं है?
फारा, तुम मुझसे किस लहजे में बात कर रही हो? तुम्हारी खातिर मैंने क्या क्या सहा है, तुम्हारी खातिर मैंने कितनी कुर्बानी दी है और अभी तक दे रही हूँ, और तुम मुझे तुम मुझसे इस तरह बदतमीजी कर रही हो।
मैंने तो आपको
फारा, बड़े अफसोस की बात है बेटा, तुम अपनी माँ के साथ इतनी जबान दराजी कर रही हो। ऐसी अच्छी तालीम का क्या फायदा जो माँ की इज्जत करना ना सिखाए।
इस लड़की की वजह से मैंने बहरोज से झगड़ा किया था, इसी की खातिर मैंने अपने शौहर को खफा किया था, इतना खफा कि वो कि वो इस दुनिया से मुझसे खफा होकर चला गया। और अभी भी इस लड़की की खातिर मैं उन लोगों से ताल्लुक रखने को तैयार हूं, और तुम मुझे बेगैरत कह रही हो।
मामा,
क्या तुम अपने होश में हो? क्या हो गया तुम्हें? हाथ मत लगाए मुझे, मुझे बेगैरत कह रही हो। क्या हो गया इस लड़की को?
मामा,
हाथ मत लगाओ मुझे।
क्यों ऐसे खड़ी हो? जाओ जल्दी जाके पानी लेके आओ। देखो कितनी तबीयत इसकी खराब हो गई है, जल्दी जाओ।
देखें, ये शदीद एंजाइटी और डिप्रेशन का शिकार लग रही हैं। कोशिश करें कि इनकी मर्जी के खिलाफ कोई बात ना हो। ये जितना खुश रहेंगी उतनी ही जल्दी रिकवर कर पाएंगी। ओके?
फारा बेटा, तुमने कुछ खाया?
मेरा दिल नहीं चाह रहा मामू।
नहीं बेटा, कुछ ना कुछ तो खाना होगा तुम्हें। जोरा, तुम घर से जाकर कुछ खाने के लिए लेके आओ, मेरे लिए भी और फारा के लिए भी।
खाना तो मैं ले आऊंगी, लेकिन आप इसको जरा समझाइए। रूही के साथ ऐसे बहस कर रही थी, मैं आपको क्या बताऊं।
बेटा, अपनी माँ का दिल मत दुखाया करो। बहुत तनाव, बहुत दुखी हो गई है बहरोज के बाद, उसका ख्याल रखा करो। तुमने अभी अपना बाप खोया है, इस तरह अपनी माँ को तकलीफ पहुंचाकर, उसे दुख देकर तुम क्या उसे भी खोना चाहती?
नहीं मामू, मैं उनके बगैर नहीं जिंदा रह पाऊंगी।
रूही ने अपनी नफरत, नाराजगी, दुश्मनी सब कुछ भुलाकर सिर्फ और सिर्फ अपनी माँ होने का फर्ज निभाया है फारा। उसकी इस कुर्बानी, इस इसार को ऐसे जाया मत करो। और डॉक्टर की बात तो तुम सुन ही चुकी हो बेटा, अपने बाबा के सामने अपनी माँ को सुरखुरू होने दो।
मामा, मैं आपके लिए फ्रूट सैलेड बना के लाई हूँ।
नहीं खाना मुझे,
मामा एटलीस्ट टेस्ट तो कर लें।
चली जाओ यहाँ से फारा।
मामा प्लीज मुझसे नाराज मत। I am sorry, मैंने दोपहर में आपका दिल दुखाया था।
मामा प्लीज मुझसे बात तो करें। आप चाहे मुझे डांट लें, लेकिन प्लीज मुझसे बात तो करें।
मैं सब कुछ खो चुकी हूँ फारा। इस दुनिया में मेरे पास सिर्फ तुम बची हो। जिस दिन मेरी बेटी ने मुझे गलत समझा, मैं मर जाऊंगी।
मामा ऐसा ना करें मामा, मैं आपके हर बाबा के सब ख्वाबों को पूरा करूंगी। मैं आगा जान से एजुकेशन के पैसे लूंगी। आप बस प्लीज मुझसे नाराज मत हो। I really love you. Hello.
हाँ मैं वली बात कर रहा हूँ, तुम्हारे घर के बाहर खड़ा हूँ, बाहर आ जाओ।
अच्छा,
आ गया वो?
बाहर खड़ा है, बुला रहा है।
जरा नखरे तो देखो उसके, अंदर आकर मुझे सलाम करने की तौफीक ही नहीं है।
मामा आपको उसे सलाम दुआ करने की क्या जरूरत है? अच्छा है कि वो घर के अंदर नहीं आया, आपका मूड ऑफ हो जाता। मैं चलती हूँ।
सुनो, उससे डरने या दबने की जरूरत नहीं है। उसकी दी हुई खैरात या सदका नहीं लेने जा रही, अपना हक लेने जा रही हूँ। एक हकदार की तरह कॉन्फिडेंस से जाओ। चलो।
तुम्हारे यहाँ क्या सलाम दुआ खैरियत पूछने का रिवाज नहीं है? कैसी हो?
ठीक हूँ, अब जरा जल्दी गाड़ी स्टार्ट करोगे? मैं तुम्हारी तरह फारिग नहीं रहती। घर जाकर बहुत से काम करने हैं मुझे।
क्या पता मैं भी इतना फारिग नहीं रहता हूँ जितना तुम समझती हो।
मालूम है मुझे, तुम शिकार, राइडिंग, दोस्तों के साथ अयाशी में दादा का पैसा उड़ाने में काफी मसरूफ रहते होगे।
भाई क्या बात है, I am impressed. तुम्हें मेरी इतनी पुरानी कई भी बातें भी याद हैं और इंफॉर्मेशन भी गैदर की हुई है।
वैसे इसका एक और मतलब भी हो सकता है, तुम मेरे बारे में काफी सोचती रहती हो।
तुम्हारे बारे में जो सोचती हूँ तुम्हें बताती तो काफी बुरा लगेगा तुम्हें। अब हम वो काम कर लें जिसके लिए मिले हैं। तुम्हारे साथ यहाँ पे फ्रेंडली चिट चैट करने नहीं आई मैं।
तो और क्या लड़ने आई हो? वैसे लग तो ऐसा ही रहा है।
मेरा तुमसे ऐसा कोई रिश्ता नहीं कि मैं तुमसे लड़ूंगी। मैं लड़ती सिर्फ उनसे हूँ जिनसे मेरा कोई रिश्ता होता है।
ये भी ठीक है।
अंदाज़न आपका बैलेंस कितना रहा करेगा?
कोई दस से पंद्रह लाख तो रहना चाहिए। हम हर महीने अकाउंट में पाँच लाख शामिल करवा दिया करेंगे।
जी बेहतर, ये आप दोनों इसमें साइन कर दीजिएगा प्लीज़।
Thank you. जी अस्सलाम वालेकुम आगा जान।
हाँ वली, अकाउंट खुल गया बेटा?
जी आगा जान, बस बैंक ही आए हुए हैं, अभी फॉर्म्स फिल कर रहे हैं।
अच्छा जरा मेरी फारा से बात कराओ।
जी आगा जान तुमसे बात करेंगे।
जी अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। कैसा है मेरा बच्चा? अकाउंट खुल गया ना? लेकिन भाई अकाउंट कोई हर्फ आखिर नहीं है। इसके अलावा तुम्हें या रूही को किसी भी चीज की जरूरत हो बिला झिझक फौरन मुझे फोन करना, शर्माना नहीं, समझी? मैं चाहता हूँ मेरे बेटे को कोई परेशानी ना हो और वो खुशी खुशी हर परेशानी से आजाद अपनी पढ़ाई मुकम्मल करे।
जी शुक्रिया।
अरे भाई, कोई अपने दादा को भी शुक्रिया कहता है? दादा से तो जिद करके फरमाइश करके अपना हक हासिल किया जाता है।
क्या सोच रही हो?
तुम्हारा और मेरा कोई ऐसा रिश्ता नहीं है कि तुमसे अपनी सोचें शेयर करूंगी।
यूं बार बार रिश्ता रिश्ता बोलकर क्यों मुझे उकसा रही हो कि मैं तुम्हें हमारे असल रिश्ते का हवाला दूं?
जहर लगती हो तुम मुझे,
और तुम मुझे इतनी कड़वी कड़वी बातें करने के बावजूद बहुत अच्छी लगती हो।
मुझसे ज्यादा फ्री होने की कोशिश मत करो।
मुझे तो बहुत भूख लगी है। अभी तो मैं तुम्हारे घर वापस ड्रॉप करके इतनी लंबी ड्राइव, इतना लंबा सफर करना है मुझे। चलो साथ में लंच करते हैं।
बड़ी खुशफहमी है तुम्हें अपने बारे में कि मैं तुम्हारे साथ लंच करूंगी। Don't even think about it.
कितनी लड़ाका लड़की हो तुम।
यार मुझे तुम्हारे साथ ज़रा सीरियस मूड में थोड़ी बात करनी है। बहुत ज़रूरी है कि हम साथ बैठकर बात करें।
पहली बात तो ये कि I am not your यार, और दूसरी बात ये कि तुम्हारा मेरे साथ ऐसा कोई ताल्लुक नहीं है कि मैं तुम्हारे साथ जाकर कहीं बैठूं और बात करूं।
अच्छा, तो इसका मतलब है आप मुझसे डर रही।
मैं डरूंगी और तुमसे? तुम समझते क्या खुद को वली शुहेब खान? तुम जागीरदार हो गए, सरदार हो गए, लेकिन अपने इलाके में। यहाँ पर तुम्हारी कोई जागीरदारी और सरदारी नहीं चलेगी।
तो फिर ठीक है, प्रूव करो कि तुम मुझसे नहीं डरती। बिल्कुल बहादुर और निडर होकर मेरे साथ बैठकर लंच करो। सिंपल। क्या खाओगी तुम?
तुम अपना ऑर्डर करो, मैं खुद कर सकती हूँ। बेटा प्लीज। um, एक थाई सूप कर दीजिए और चिकन अलिपिनो। Thank you.
मेरे लिए भी हालापीनो चिकन और सूप, और हाँ एक सॉफ्ट ड्रिंक और एक मिनरल वाटर की बॉटल प्लीज।
मेरे लिए डाइट में कर देना।
फारा, तुम जानती हो हम किन दो लोगों की औलाद हैं? वो दो लोग जो एक दूसरे से अपनी जान से भी ज़्यादा मोहब्बत करते थे। मेरे बाबा जान और तुम्हारे बाबा एक दूसरे पर जान निछावर करते थे वो दोनों। क्या तुम ये बात जानती थी?
मैंने दो महीने पहले अपने बाबा को खोया है, मुझसे बेहतर ये कौन जानता होगा। आगा जान ने और तुम लोगों ने बाबा के भाई की डेथ को खूब अच्छी तरह इस्तेमाल किया। तुम लोगों के इमोशनल गेम ने मेरे बाबा की जान ले ली।
ऐसा कुछ नहीं है फारा, तुम बिल्कुल गलत सोच रही हो। देखो, मैं जानता हूँ तुम हमारी निकाह वाली बात को लेकर बहुत अपसेट हो, और अगर तुम्हारे पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो तुम्हारा अपसेट होना बिल्कुल जायज़ है। ऐसे लोग जिनसे तुम जिंदगी भर कभी ना मिली हो और एक अनजान लड़के के साथ अचानक निकाह, मैं समझ सकता हूँ तुम इन सब बातों से कितनी डिस्टर्ब हुई होगी।
Thank you इतनी सब अच्छी बातें करने के लिए। अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हारी सब अच्छी बातें करने के बाद मैं तुम्हें अच्छा समझूंगी, तुम्हारे और अपने रिश्ते को कबूल कर लूंगी, तो ये तुम्हारी बहुत बड़ी भूल है। मैं मरना तो पसंद करूंगी, लेकिन तुम्हारे और अपने रिश्ते को कभी कबूल नहीं करूंगी।
देखो
ये प्लीज, thank you.
देखो, तुम मुझे अच्छा नहीं समझती, बेशक मत समझो, लेकिन मैं इतना भी बुरा नहीं हूं जितना तुम समझ रही हो। मैं तुम्हारे सगे चाचा का बेटा हूं फारा, हमारा खून का रिश्ता है। तुम निकाह वाली बात को हटाकर सिर्फ एक कज़न की हैसियत से मुझसे दोस्ती कर लो। जब हम दोस्ती कर लेंगे, एक दूसरे को जान लेंगे, पहचान लेंगे, समझ लेंगे, उसके बाद तुम्हारे दिल में मेरे बारे में जितनी भी गलतफहमियां हैं ना, सब आहिस्ता आहिस्ता दूर हो जाएंगी। देखो फारा, मैं जानता हूँ तुम तुम बड़े बाबा की अचानक डेथ को लेकर अभी तक सदमे में हो। हम एक दूसरे का दुख समझ सकते हैं। मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूँ फारा, प्लीज मुझसे दोस्ती कर लो।
लेकिन मैं तुम्हारी दोस्ती कभी कबूल नहीं करूंगी। अगर तुम ये समझते हो कि तुमने मेरे साथ बैंक अकाउंट खुलवाया है, उसमें ढेर सारे पैसे डलवाए हैं और ये सब करने के बाद तुम मुझ पर अपना हक समझ रहे हो, तो तुम बहुत बड़ी भूल कर रहे हो। इतना सारा पैसा देकर तुमने मुझ पर एहसान नहीं किया। ये पैसा ना तो तुम्हारा है और ना तुम्हारा मुझ पर कोई एहसान है। जिस तरह ये पैसा तुम्हारे दादा का है, बिल्कुल वैसे ही ये पैसा मेरे दादा का भी है। लिहाजा तुम्हारा मुझ पर कोई एहसान नहीं है। मेरा ख्याल अब हमें चलना चाहिए। तुम्हारा दिया हुआ चैलेंज मैंने पूरा कर दिया, तुम्हारे साथ लंच करके। तुम्हारी स्वीट और अच्छी बातें करने के बावजूद भी तुम अपने बारे में मेरी ओपिनियन नहीं बदल सके।
कोई बात नहीं, सच्चाई ज्यादा अरसा छुपी नहीं रह सकती। जल्दी तुम भी बाकी सारी दुनिया की तरह यह बात मान लोगी कि वली इस दुनिया का सबसे अच्छा लड़का है, और फिर तुम मुझसे दोस्ती करना चाहोगी उस वक्त।
मैं मरना पसंद करूंगी वली, लेकिन तुम्हारी दोस्ती कभी कबूल नहीं करूंगी।
भाई बड़ी रूड और बदतमीज लड़की हो तुम। वेटर,
क्या करें लाला?
असाइनमेंट
ऑफिस का भी काम, यूनिवर्सिटी का भी काम, फारा का भी काम, क्या करेंगे इतना काम करके?
कुछ ना कुछ कर ही लूंगा।
आप फारा का अकाउंट ओपन करवाने गए थे ना आज, क्या बना? डिटेल्स ना सही, हेडलाइंस ही सुना दें। कितना रूड थी आपसे।
रूड तो नहीं थी, ठीक ही थी।
इससे नजरें हटाएं और मुझे बताएं ठीक ठीक इन डिटेल।
फारा दिल की बुरी नहीं है ज़रमीन है, बस उसने अपने दिल में मिसअंडरस्टैंडिंग्स, गलत फहमियां पाल रखी हैं। अब ऑब्वियसली कोई किसी के बारे में सारी ज़िंदगी बुरा सुनता है तो ऑल ऑफ अ सडन उसकी फीलिंग्स चेंज तो नहीं हो जाएंगी ना। ऊपर से हमारी पहली मुलाकात इतने अजीब सर्कमस्टांसेस में हुई थी। इधर हम फारा से पहली मर्तबा मिले, उधर बड़े बाबा ने निकाह की बात कर दी।
ज़रमीना, हमें फ़ारा को थोड़ा टाइम देना चाहिए, उसकी फीलिंग्स को समझना चाहिए।
मुझे पता था अच्छी लगती है ना फारा आपको।
मैंने ऐसा तो कुछ नहीं कहा।
झूठ मत बोलें, सच सच बताएं।
तुम मुझे काम करने दोगी या नहीं? अभी असाइनमेंट के बाद मैंने ऑफिस के लिए भी तैयारी करनी है।
ठीक है ना बताएं, लेकिन मैं जानती हूँ कि फारा आपको अच्छी लगती है।
बेवकूफ, बहुत ज़िद्दी, बेवकूफ, जज्बाती और जल्दबाज हो तुम, पर मुझे अच्छी लगती हो। बाबा जान, जो दुल्हन आपने मेरे लिए चुनी है ना, वो लड़ाका बहुत है, हर वक्त लड़ती रहती है आपके बेटे के साथ। इसका दिल कैसे जीतूं?
अरे तुम कब आए?
बस अभी थोड़ी देर पहले।
ये तो बहुत अच्छी बात है। मामा से मिले हो? मामा तुम्हें बहुत मिस कर रही थी।
हाँ, अभी फुप्पो को ऊपर मिलकर ही आ रहा हूँ।
अच्छा ये बताओ, तुम्हारी ट्रेनिंग कैसी रही?
बस ठीक थी।
क्या मतलब बस ठीक ही रही? तुम इस्लामाबाद में थे, क्या खाया क्या पिया, कहाँ कहाँ गए, डिटेल में बताओ।
खबरें तो तुम्हारे पास हैं। उस जागीरदार के बेटे के साथ जाकर तुमने बैंक अकाउंट खुलवा दिया। मुझसे पूछना तो दूर की बात है, मुझे इन्फॉर्म करना भी जरूरी नहीं समझा तुमने।
मोइज़, तुम यहाँ पे थे नहीं।
हाँ, लेकिन इस दुनिया में तो था ना। तुम्हें क्या लगा कि दुनिया से भी रुखसत हो गया हूँ?
शक्ल ना अच्छी हो ना तो बात अच्छी कर लेता है इंसान।
तुम्हें जरूरत क्या थी उसके साथ जाने की? तुमने सीधा सीधा इनकार क्यों नहीं किया?
मोइज़, मैंने सीधा सीधा इनकार किया था। वो तो मामा की तबीयत खराब हो गई तो मामू ने मुझे फोर्स किया कि मामा की बात मान लूं।
एक एक बात बोलूं, मैंने तुम्हें बहुत मिस किया। मुझे यकीन था कि अगर तुम यहाँ पर होते ना तो मामा मुझे कभी फोर्स ही ना करती। वो तुम्हारी बात टालती नहीं है ना। तो पियोगे? इतना भी बुरा नहीं है।
रोजाना ऑफिस जाते हो, आज मत जाओ, क्या फर्क पड़ता है?
तुम लोग सारे के सारे अभी बच्चे हो, जब प्रैक्टिकल लाइफ में आओगे ना तब पता चलेगा। जितनी बड़ी पोजीशन उतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी। चलता हूँ, एंजॉय the movie.
वली, याद रखना, all work and no play will make you a dull boy.
<laughs> याद रहेगा।
Okay bye.
Bye.
और मोइज़, मैं दिल दिल में बहुत एम्बैरेस्ड फील कर रही थी। एक तरफ हम उनसे रिश्तेदारी खत्म करना चाहते हैं और दूसरी तरफ हम उन्हीं से पैसे ले रहे हैं। मैं चाहे वली से जितना मर्जी लड़ूं, लेकिन दिल ही दिल में ना खुद को बहुत छोटा महसूस कर रही थी। पता नहीं वो क्या सोचता होगा कि हम लोग पैसों के लिए लालच कर रहे हैं।
अब जो भी हो जाए ना, वली के साथ तुम कहीं नहीं जाओगी। सख्त जहर लगता है मुझे वो।
अब परसों सुबह आगा जान आ रहे हैं, वो अकेले नहीं आते इसलिए वली साथ में होगा। मेरे एडमिशन के लिए आ रहे हैं, फोन का फोन आया था।
कोई जरूरत नहीं है उन लोगों के साथ कहीं जाने की। फूफो को बोलूंगा वो तुम्हारे साथ एडमिशन कराने चली जाएंगी।
लेकिन मैं उनको क्या कहकर मना करूंगी?
कोई जरूरत नहीं उन्हें कुछ भी बोलने की। मैं फूफो से बात कर लूंगा, वो मना कर देंगी उन्हें। लेकिन मैं तुम्हें उस वली के साथ बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकता। जब भी मुझे एहसास होता है कि जबरदस्ती तुम्हारा निकाह करा दिया गया उसके साथ, शौहर है वो तुम्हारा, आग लग जाती है अंदर। समझ नहीं आती कि अपने आप को मारूं या उसे जाके मारूं।
मोइज़,
देखो फारा, मुझे तो इस बात का मौका भी नहीं मिला कि मैं तुम्हें बता सकूं कि तुम मुझे कितनी अच्छी लगती हो, कितनी अहम हो तुम मेरे लिए। I can't live without you Farah.
आजकल ऐसा क्यों लगने लगा है जैसे आगा जान अच्छे हैं, जैसे वो मुझसे प्यार करते हैं।
ये प्यार और मोहब्बत सब उनका नाटक है।
नहीं मामा, आज पता नहीं क्यों की बातें मेरे दिल पर असर कर रही थी।
इसके एडमिशन वाले दिन सुबह से शाम तक उनके साथ क्या रहकर आ गई कि इसके ख्यालात ही बदल गए उनके बारे में। कुछ वक्त उनके साथ मजीद गुजार लिया तो आकर मुझे कहेगी कि सिर्फ आगा जान मुझसे प्यार करते हैं, आप तो मेरी कुछ लगती ही नहीं है।
ये आप क्या कह रहे हैं? ये ख्याल भी अपने दिल में मत लाइएगा। मेरे बेटे के लिए एक निकाहशुदा और तलाक याफ्ता ही लड़की रह गई है।
मोइस फारा को पसंद करता है, और खबरदार जो तुमने मोइस की पसंद में कोई रुकावट डालने की कोशिश की।
यार मन यार मन आ।